हेलो बच्चों, a very good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और सुरक्षित होंगे। मैं भारती एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ इस इवेंट में, जिसमें हम आज क्या सीखने वाले हैं बच्चे, जिसमें हम सीखने वाले हैं कि जो डिस्काउंट्स होते हैं वो हम कैसे फाइंड करते हैं। डिस्काउंट्स के बारे में तो आप सभी जानते हैं, सभी को। अच्छा, शॉपिंग करना किस किस को पसंद है ये बताइए। I think सारी लड़कियों को तो शॉपिंग करना पसंद होता ही है, और लड़के भी पीछे नहीं हैं इस चीज़ में, लड़के भी आजकल बहुत शॉपिंग करते हैं। तो जब भी कहीं सेल लगी होती है, डिस्काउंट लगा होता है, तो अगर ज़रूरत भी ना हो तब भी मन करने लगता है कि चलो भाई शॉपिंग कर ली जाए, क्योंकि इतना बढ़िया डिस्काउंट मिल रहा है। तो वो डिस्काउंट एक्चुअली में होता क्या है, कैसे हम फाइंड करते हैं डिस्काउंट, ये चीज़ें आज हम सीखेंगे इस सेशन में। तो क्या आप सभी बच्चे रेडी हैं इस सेशन के लिए? तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, आज का ये सेशन कि how to find discounts. तो चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं। बट सबसे पहले तो एक छोटा सा अनाउंसमेंट कि Class 8 का इंग्लिश मीडियम वीआईपी कोर्स होने वाला है बहुत ही जल्दी स्टार्ट, बहुत ही जल्दी स्टार्ट होने वाला है, जिसमें आपको मिलेंगे recorded lectures, notes, homework, test series, time table, सब कुछ, सब कुछ मिलेगा, जिसमें आपको बेस्ट फैकल्टीज हमारे इसमें आपको गाइड करेंगे। हेलो बच्चे, गुड आफ्टरनून, बीटीएस आर्मी। तो मेन जो इसमें रहेगा बच्चे, डाउट क्लियरिंग पर रहेगा मेन फोकस, और ये हैं आपके फैकल्टीज जो आपको इस सेशन में गाइड करने वाले हैं फॉर Class 8। ये हैं वो स्टूडेंट्स जिन्होंने प्रीवियस ईयर्स इन कोर्सेज को ऑप्ट किया था, और आप देख सकते हैं पिछले 3 साल से ये कोर्सेज ऑप्ट कर रहे हैं और कि कितने बढ़िया मार्क्स आए हैं, आपके भी आ सकते हैं। तो मेन चीज़ है कि डाउट क्लियरिंग कैसे की जाती है Doubtnut पर। तो बच्चे कोई भी डाउट हो आपका, उसको आप Doubtnut के साथ क्लियर कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। आपको हर क्वेश्चन का, आपके हर डाउट का मिलेगा आपको Video Solution। हाँ जी बच्चे, ओके आयुष, आ, तो आपको हर क्वेश्चन का मिलेगा Video Solution, प्लस चाहे आप क्लासेस बाद में भी देखेंगे और तब भी आपको अगर कोई डाउट आता है तो आप वो डाउट क्लियर कर सकते हैं। वेरी गुड आफ्टरनून अनुज। चलिए आगे मूव करते हैं बच्चे। डाउट्स कैसे पूछने हैं, जस्ट फोटो क्लिक कीजिए और Doubtnut App पर सेंड कर दीजिए, आपको वहां पर मिल जाएगा Video Solution उस क्वेश्चन का।
या फिर जैसे होमवर्क मिलता है तो होमवर्क के भी आपको Video Solutions प्रोवाइडेड होंगे बच्चे, या आप क्लास के दौरान भी टीचर से अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं अगर कोई डाउट आता है तो। आई होप सभी को क्लियर हो गई होगी ये चीज। चलिए तो आगे मूव करते हैं। अगर किसी भी बच्चे को कोई इंफॉर्मेशन चाहिए रिगार्डिंग टू दिस कोर्स तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर, जो कि लगातार ऐसे ऐसे आपकी स्क्रीन पर चल रहा है, इस नंबर पर कॉल करके या फिर कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो बच्चे मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि क्या आप Class 8 का VIP English medium course join करना चाहेंगे? आपकी स्क्रीन पर आएगा एक पोल, जल्दी से पोल में अपना आंसर वोट कर दीजिए। Good afternoon Nishu, good afternoon बच्चे, जल्दी जल्दी से सभी लोग आ जाइए। तो फिर स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, Discounts Kaise Find Kiye Jaatein हैं। तो बच्चे सबसे पहले आता है कि टॉपिक आज हमें क्या पढ़ना है। तो आज हमें पढ़ना है comparing quantities का एक टॉपिक जो कि है डिस्काउंट। अब डिस्काउंट के बारे में बात कर ही रहे हैं तो डिस्काउंट क्या होते हैं, आई थिंक ये तो सभी को ही पतेगा, पता होगा। भाई डिस्काउंट का मतलब होता है अगर कोई आप कितने, कोई आप चीज खरीद रहे हो, वो किसी एक प्राइस की है वो चीज, और उसको आपको अगर जो शॉपकीपर है वो कम प्राइस पे देता है, मतलब कुछ लेस करके देता है, तो उसी चीज को हम क्या बोलते हैं, भाई डिस्काउंट मिल गया हमें, है ना। तो वही डिस्काउंट हम कैसे फाइंड करते हैं ये चीज आज हम सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो सबसे पहले कि आज हमें जो डिस्काउंट है उसके बारे में क्या-क्या चीजें पता होनी चाहिए। तो बच्चे डिस्काउंट सबसे पहले हमें इसमें क्या सीखना है, डिस्काउंट परसेंट हमें ऑफर किया जाता है। कभी भी डिस्काउंट जो है वो रुपीज में ऑफर नहीं किया जाता है। आपने देखा होगा कि, अ, जब हम मार्केट में जाते हैं या बाहर निकलते हैं तो बहुत बड़े-बड़े बैनर्स लगे होते हैं कि, अ, ज-, सपोज जैसे बाटा की बात करें शूज पे कि बाटा पे 70% ऑफ चल रहा है, 20% ऑफ चल रहा है, भाई वहां पे मेकअप पे इतना परसेंट ऑफ चल रहा है, ये मिंत्रा पे 70 या 80% ऑफ चल रहा है समर सीजन में। इसी टाइप का आपको वहां पर एडवर्टीजमेंट्स दिखते होंगे, है कि नहीं? हाँ जी, नहीं बच्चे ये क्लास रोज नहीं होती है, ये कभी-कभी होती है, आ, जैसे कि आज हो रही है, फिर पता नहीं आगे कब होगी, बट बहुत कम होती है, कभी-कभी होती है ये क्लास, ठीक है। तो वैसे अगर आप 8th क्लास में हैं बच्चे निशु, तो, अ, 8th क्लास की जो रेगुलर क्लास होती है वो होती है शाम को 6 बजे, शाम को 6 से 7 के बीच में होती है क्लास, जिसमें, अ, 8 का जो रेगुलर सिलेबस है वो कराया जा रहा है और अभी उसमें जो टॉपिक चल रहा है वो है स्क्वायर्स एंड स्क्वायर रूट्स। तो वहां पे आप अगर ज्वाइन करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। ओके चलिए, ओके बच्चे, ओके वेरी गुड।
चलिए तो स्टार्ट करते हैं आगे। तो बच्चे क्या होता है कि सब कुछ वहां पे जो डिस्काउंट होता है वो किसमें दिखता है आपको? परसेंटेज में दिखता है। तो जो भी हम चीज खरीदते हैं या बेचते हैं, अगर हमें उस पे डिस्काउंट मिलता है तो वो हमें किसमें चाहिए, वो किसमें गिवन होता है? परसेंटेज में। परसेंटेज आप सभी को पता है, परसेंट का मतलब होता है बाय हंड्रेड, मतलब हंड्रेड में से कितना मिल रहा है ये चीज हम देखते हैं, निकालते हैं, ठीक है। हेलो सनी, हेलो बच्चे, हाँ जी, हाँ जी बच्चे बिल्कुल सही है आपका डिस्काउंट का फॉर्मूला बिल्कुल सही है। हाँ जी बच्चे, तो आगे बात करते हैं कि जो कॉन्सेप्ट है परसेंटेज का एंड इट्स एप्लीकेशन, ये हम इस टॉपिक में भी, मतलब ये जो डिस्काउंट वाला टॉपिक है ये परसेंटेज की एप्लीकेशन में भी हम काउंट करते हैं। दूसरा क्या है, to find cost price, selling price और प्रॉफिट लॉस गिवन, ये सारी चीजें हम इन टॉपिक्स में पढ़ते हैं, हमें पता होनी चाहिए, इनसे रिलेटेड चीजें हमारे पास आती हैं, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस की अगर हम बात करें तो कॉस्ट प्राइस क्या होता है भाई, अगर आप कोई चीज किसी से खरीद रहे हो, सपोज आप शॉपकीपर के पास गए, एक शॉप पे गए, आपने एक पेन खरीदा, पेन की कॉस्ट है ट्वेंटी रुपीज, तो बीस रुपए जो उसकी कॉस्ट है, तो आपके लिए वो पेन की जो कॉस्ट है वो क्या हो जाएगी, कॉस्ट प्राइस हो जाएगी, ठीक है। और सपोज अगर आपने, आपके लिए तो वो कॉस्ट प्राइस है, लेकिन उस शॉपकीपर के लिए वो क्या हो जाएगी बच्चे, शॉपकीपर के लिए हो जाएगी वो सेलिंग प्राइस, मतलब उसने तो आपको बेचा है ना, तो वो हो जाएगी सेलिंग प्राइस। बच्चे आवाज तो ठीक आ रही है आयुष, आई थिंक आपका वहां पे नेटवर्क इश्यू आ रहा है थोड़ा सा, मतलब चेक कीजिए, आवाज एकदम सही आ रही है। हाँ जी, चलिए तो प्रॉफ आपको आई थिंक समझ में आ गया है कॉस्ट प्राइस क्या होता है और सेलिंग प्राइस क्या होता है। बात करें अगर प्रॉफिट लॉस की, तो भैया देखिए अगर आपने कोई चीज खरीदी, let us suppose pen ही खरीदा आपने बीस रुपए का, तो कॉस्ट प्राइस पड़ी आपको बीस रुपए की, लेकिन आपने ना किसी को वो पेन बेच दिया, सपोज आपका फ्रेंड है उसको बहुत पसंद आ गया वो पेन और उसने कहा भाई ये पेन ना तू मुझे दे दे, तो आपने कहा कि यार मैं तो ना वहां से लाया हूँ, बहुत दूर है वो शॉप, अब नहीं जाया जाएगा। तो वो कहते हैं भाई चाहे ना तू मुझे थोड़ा सा महंगा दे दे पर ये पेन दे दे, मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। तो आपने क्या किया, भाई मैं ना थर्टी रुपीज का दूंगा देखो ये पेन, क्योंकि मेरा किराया भी तो लगा है आने जाने में। तो आपने उसको वो ट्वेंटी का खरीदा हुआ पेन थर्टी में बेच दिया, तो अब आपके लिए वो थर्टी रुपीज क्या हुए, सेलिंग प्राइस हुआ। अब देखिए खरीदा कम में आपने लेकिन बेचा ज्यादा में, तो जब आपको यहाँ पे सभी को पता लग रहा होगा कि क्या चीज है। हाँ जी बच्चे, खुशी आज लाइव हूं मैं क्योंकि आज ये ये वायरल इवेंट है, तो इसमें आप लोगों से हमें बातचीत करने का मौका मिलता है, जैसे कि मैं अभी कर पा रही हूँ। और आ, खुशी होती है मुझे आप सब लोगों से ऐसे कनेक्ट होकर। आई होप जल्दी ही हम ये सारी चीज़ें बहुत फ्रिक्वेंटली करेंगे ताकि आप लोगों से मैं कनेक्टेड रहूँ और आपकी जो क्वेरीज हैं जल्दी से जल्दी सॉल्व कर पाऊँ, क्योंकि मुझे भी बच्चे अच्छा नहीं लगता है कि जब आप कोई क्वेश्चन पुटअप करते हैं एंड उसका सोल्यूशन आपको आ, काफ़ी टाइम बाद मिलता है या कभी-कभी मिलता भी नहीं है, है ना, तो उसके लिए आ, बुरा लगता है थोड़ा, बट क्या करें, यही रूल है तो इसी के अकॉर्डिंग चलना पड़ता है। आई होप आप सब लोग समझेंगे। तो चलिए, तो जब हमने हमारा सेलिंग प्राइस ज्यादा हो जाता है कॉस्ट प्राइस से, तो उस केस में हमें क्या होता है, गेन होता है, मतलब कि प्रॉफिट होता है। और अगर यही हमने सेलिंग प्राइस हमने कम में बेच दिया होता, 20 की बजाय 10 में या 15 में बेचा होता, तो एक तो लेके हम ज्यादा में आए हैं और बेच कम में दिया तो क्या हो गया, घाटा हो गया, लॉस हो गया। तो I think profit loss, selling price, cost price का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं कि सेलिंग प्राइस कैसे फाइंड करते हैं आर्टिकल का, जब उस पर डिस्काउंट या रिबेट, रिबेट मतलब जिसको बोलते हैं छूट, आपको थोड़ा सा छूट मिली हो उस पर लेस, लेस करके आपको अमाउंट पे करना है, तो वो सारी चीजें हम कैसे करेंगे, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। तो सबसे पहले बच्चे बात कर लेते हैं डिस्काउंट की। डिस्काउंट क्या होता है? डिस्काउंट होता है मतलब कि रिडक्शन। रिडक्शन मतलब कि कम, कम कर दिया है हमने, मतलब कि जो भी प्राइस है उस उतना प्राइस हमें नहीं देना है, हमें कम प्राइस चार्ज किया जा रहा है। किस पे? ऑन मार्क्ड प्राइस, जिसको हम एमपी बोलते हैं, ठीक है। मार्क्ड प्राइस क्या होता है बच्चे? जो प्राइस आपका, जो सपोज आप कोई चीज खरीदने गए हैं और उस पे जो प्राइस लिखा हुआ है, टैग के ऊपर जो प्राइस लिखा हुआ है, उस प्राइस को हम मार्क्ड प्राइस बोलते हैं या लिस्ट प्राइस भी बोलते हैं या टैग प्राइस भी हम इसको बोलते हैं, ठीक है। किसी भी नाम से आपको ये बताया जा सकता है, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अब जो डिस्काउंट होता है जनरली वो क्या अट्रैक्ट करता है कस्टमर्स को, भाई सभी को अट्रैक्ट करता है। अब आपके सामने सपोज आपको शॉपिंग करनी है, कपड़े खरीदने हैं आपको, है, और आपको दिख रहा है कि टीवी में आया है एडवर्टीजमेंट या आपने कहीं देखा है, भाई वहां पे या उस शॉप पे बहुत ही अच्छी डिस्काउंट मिल रही है आपको और वहां पे बहुत ही ज्यादा डिस्काउंट चल रहा है, तो आपका मन नहीं करेगा, चलो अगर नहीं भी है, तो मतलब जरूरत भी नहीं है, फिर भी मन ना यूं ललचा जाता है कि चलिए कुछ नहीं तो एक शर्ट ही खरीद लाते हैं, या कुछ नहीं एक जीन्स खरीद लेते हैं, कुछ नहीं तो एक जोड़ी चप्पल ही खरीद लाते हैं, डिस्काउंट चल रहा है, सस्ती मिल जाएगी, है कि नहीं? गुड इवनिंग बच्चे, गुड इवनिंग ज्योति। हाँ जी काव्या बोलिए, क्या डाउट है आपको बच्चे? काव्या क्या डाउट है आपको बताइए।
तो डिस्काउंट का मतलब ये होता है, डिस्काउंट ऑब्वियसली अट्रैक्ट करता है कंज्यूमर्स को, कस्टमर्स को to buy goods and promote sales of a good. और जितना डिस्काउंट मिलता है उसके बेसिस पे, मतलब अगर किसी चीज पे आप डिस्काउंट दोगे तो ऑब्वियस सी बात है लोग उसको ज्यादा खरीदेंगे, और अगर लोग ज्यादा खरीदेंगे तो उस चीज का सेल क्या होगा, बढ़ जाएगा, है ना, सेल बढ़ जाएगा। तो very good evening Kajal, very good evening. हाँ जी, तो डिस्काउंट का मतलब सभी को समझ में आ गया है I hope. And marked price को हम MP, tag price, list price, इन सबसे डिनोट करते हैं। हाँ जी बच्चे, आ, मैं बहुत अच्छी हूँ काजल, आप कैसे हैं बच्चे, आप सब लोग कैसे हैं? हाँ जी, तो चलिए आगे बात करते हैं। आगे आता है हमारे पास फॉर्मूला। अब डिस्काउंट क्या होता है भैया, देखिए जो टैग पे लिखा हुआ होता है प्राइस वो होता है आपके पास मार्क्ड प्राइस, और डिस्काउंट होने के बाद जो आप पे करते हैं वो होता है सेलिंग प्राइस, जिसको हम कहते हैं एसपी। क्या कहते हैं बच्चे? एसपी कहते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी चीज है, फॉर्मूला क्या बन गया डिस्काउंट का भाई? डिस्काउंट सबसे पहले तो आप ऐसे लिख सकते हैं इसको कि अगर एसपी हम फाइंड करेंगे तो एसपी क्या बनता है हमारे पास, एसपी बन जाता है कि भाई एमपी में से अगर हम डिस्काउंट सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे पास, भाई ये वाली तो आप पे कर रहे हो ना, आपको ये पे करनी है, ये ऑलरेडी गिवन है, टैग प्राइस है और ये आपको लेस करके मिल रहा है, तो टैग प्राइस में से अमाउंट लेस कर दिया, उस अमाउंट जो आपको पे करना है वो एक्चुअली में क्या होता है, एसपी होता है डिस्काउंट के केस में, ठीक है। तो सिंपल सा फॉर्म है, देखो यहाँ पे कुछ याद नहीं करना है आपको, आप कोई सामान लेने गए, आपने उस पर टैग प्राइस देखा कि भाई इतना है, आपने शॉपकीपर से पूछा कि भैया इस पे कितना डिस्काउंट चल रहा है, तो उसने बोला सपोज 50% ऑफ है, सपोज वो 500 की चीज थी, 50% ऑफ हो गया, टैग पे तो 500 ही लिखा हुआ है और ऑफ कितना मिला है, 50% ऑफ मिला है, तो आपने पे कितना किया, तो 500 का 50% मतलब हाफ, मतलब 250 रुपए आपने पे किए हैं। तो ये जो 250 रुपए आएंगे ये क्या आएगा, सेलिंग प्राइस आएगा उस आइटम का, ठीक है, वो क्या आएगा, सेलिंग प्राइस आएगा उस आइटम का। तो इसी चीज से, इसी प्रोसेस से ये फॉर्मूला बन गया that SP is equivalent to MP minus discount. Very easy formula. अब यहीं से हम डिस्काउंट का फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं। कैसे भाई, देखिए डिस्काउंट को आप यहां ले जाइए दूसरी साइड, तो ये आ गया डिस्काउंट यहां पर, और एसपी को ले जाइए डिस्काउंट की जगह एमपी को फिक्स रखिए, तो एमपी तो फिक्स रहा यहां पर और एसपी इधर चला गया तो हो गया माइनस का, और डिस्काउंट माइनस का था इधर आया तो हो गया प्लस का, तो ये बन गया फॉर्मूला That discount is equivalent to MP minus SP. ठीक है, समझ में आ गया सभी को? जल्दी से मुझे बताइए क्या सभी को ये क्लियर है कि डिस्काउंट हमें कैसे फाइंड करना होता है? बहुत ही इजी सा सिंपल सा फॉर्मूला है कि जब आपको मार्क्ड प्राइस गिवन हो, डिस्काउंट गिवन हो, तो एसपी आप निकाल सकते हैं। अब देखिए यहां पर तीन क्वांटिटीज हैं, तीन क्वांटिटीज में से कोई भी दो क्वांटिटीज आपको गिवन होंगी। दो क्वांटिटीज अगर गिवन है तो तीसरी आप आराम से निकाल लेंगे, क्योंकि आपने chapter number three linear pair, linear equations in one variable आपने किया हुआ है। हाँ जी बच्चे, Anuj, what is the full form of MP? बच्चे एमपी की फुल फॉर्म है मार्क्ड प्राइस, जो कि प्राइस टैग पे, जो टैग लगा होता है ना किसी भी चीज के साथ, उस पे लगा, उस पे लिखा होता है वो। देखिए जब आप किसी शॉप पे जाते हैं तो शॉपकीपर भी तो ऐसे देखिए आप पूछते हो कि अंकल ये कितने का दिया है आपने, तो उसके ऊपर वो देख के बताता है ना, कुछ लिखा होता है प्राइस, तो वो जो लिखा हुआ प्राइस होता है ना उसको कहते हैं एमपी। एमपी का मतलब होता है मार्क्ड प्राइस। क्या होता है? एमपी का मतलब होता है मार्क्ड प्राइस एंड एसपी का मतलब होता है सेलिंग प्राइस। ठीक है, क्लियर है सभी को? चलिए आगे मूव करते हैं। आगे आ गया है हमारे पास रिलेशनशिप क्या होता है सीपी, एसपी और एमपी में। तो देखिए बच्चे, एमपी क्या हो गया हमारे पास? मार्क्ड प्राइस। एमपी क्या है? मार्क्ड प्राइस है, और मार्क्ड प्राइस पे ही डिस्काउंट मिलता है आपको, ये हमेशा ध्यान रखनी है। मार्क्ड प्राइस पे ही डिस्काउंट मिलता है एंड मार्क्ड प्राइस में से आप डिस्काउंट माइनस कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा? एसपी मिल जाएगा, सेलिंग प्राइस। लेकिन अगर सेलिंग प्राइस में से अगर आप कॉस्ट प्राइस माइनस कर दोगे तो, या सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस के जो रिलेशन होता है उससे आपके पास मिल जाएगा गेन और लॉस। भाई अगर सेलिंग प्राइस ज्यादा हुआ कॉस्ट प्राइस से तो प्रॉफिट होगा, ऑब्वियस सी बात है। अगर एसपी ज्यादा हुआ सीपी से, और अगर एसपी जो है वो कम हुआ सीपी से तो आपको लॉस होगा। ये तो बहुत ही इजी सी चीज है। ठीक है, I hope सभी को क्लियर है यहां तक। चलिए आगे मूव करते हैं। आगे क्या है कि डिस्काउंट परसेंट। अब बच्चे देखिए डिस्काउंट परसेंट निकालना होता है बहुत ही आसान। भाई डिस्काउंट जो चीज फाइंड करनी है हमने वो रख ली ऊपर। अब किसके बेसिस पे हम डिस्काउंट कैलकुलेट करते हैं? अभी मैंने आपको बताया discount only depends on the mark value of the marked price, value of marked price, marked price के ऊपर डिपेंड करता है डिस्काउंट। तो अपॉन रखेंगे मार्क्ड प्राइस, और क्योंकि परसेंटेज निकालना है तो इनटू कर देंगे हंड्रेड, और ये आ गया हमारे पास डिस्काउंट परसेंट का फॉर्मूला। हाँ जी बच्चे, आ, क्या स्कॉलरशिप के लिए क्या बच्चे, स्कॉलरशिप का आपका एग्जाम होने वाला है इस कमिंग संडे को, जिसमें आपका ये two to three I think exam होगा, दो से तीन बजे के बीच में ऑनलाइन। तो उसके लिए आपको मतलब जो भी आपका जैसे क्लास आप एट्थ के हैं तो आपका सिक्स्थ सेवेंथ का सिलेबस आएगा उसमें, ठीक है। बाकी की आप इंफॉर्मेशन जो है आपको बता दी जाएगी सभी को कि क्या स्कॉलरशिप का एग्जाम के रिलेटेड क्या इंफॉर्मेशन है, क्या-क्या चीजें कैसे प्रिपेयर करनी है आपको, ठीक है। चलिए, तो डिस्काउंट परसेंट आप सभी को समझ में आ गया कैसे फाइंड करने हैं। हाँ जी, डिस्काउंट परसेंट सभी को समझ में आ गया। चलिए आगे मूव करते हैं बच्चे। आगे आ गया है कि ये वही जो अभी हमने फॉर्मूले पढ़े हैं चार, MP is equals to SP plus discount, उसी को इधर उधर इधर उधर शफल करके लिख दिया है, ठीक है। और एसपी क्या होता है, CP plus gain and SP is equals to CP minus loss, वही फॉर्मूलाज हैं और कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब गेन परसेंट बच्चे देखिए, जैसे डिस्काउंट जो है वो डिपेंड करता है किस पर, डिस्काउंट डिपेंड करता है मार्क्ड प्राइस पर, ऐसे ही प्रॉफिट, प्रॉफिट और लॉस जो है वो डिपेंड करते हैं, डिपेंड्स ऑन कॉस्ट प्राइस। किस पे डिपेंड करते हैं, सीपी पर डिपेंड करते हैं, ठीक है। किस पे डिपेंड करते हैं, सीपी पर डिपेंड करते हैं। अगर आपको प्रॉफिट एंड लॉस फाइंड करना है तो आपके पास कॉस्ट प्राइस होना चाहिए, ठीक है, कॉस्ट प्राइस होना चाहिए। आ, तो देखिए, गेन अगर हमें परसेंट निकालना है तो ऊपर गेन किस पे डिपेंड करता है, सीपी पर इंटू हंड्रेड, गेन परसेंट आ गया। लॉस परसेंट निकालना है तो लॉस डिवाइडेड बाय जिस पे डिपेंड करता है, किस पे डिपेंड करता है, सीपी पर इंटू हंड्रेड आ गया फॉर्मूला लॉस परसेंटेज का। डिस्काउंट परसेंट तो अभी आपने पढ़ा है, डिस्काउंट अपॉन किस पे डिपेंड करता है, एमपी पर डिपेंड करता है इंटू हंड्रेड। तो ये तीनों फॉर्मूलाज हमने यहाँ पर सीख लिए हैं। चलिए आगे मूव करते हैं बच्चे, और आगे आ गया है एक क्विज। तो अगर आपने ये जो छोटा सा इंट्रो हमने किया था डिस्काउंट के ऊपर, अगर ये आपने ध्यान से सुना है तो आप ये क्विज बहुत अच्छे से कर पाएंगे। तो क्या आप सभी लोग रेडी हैं क्विज के लिए? जल्दी जल्दी से आंसर करेंगे। हाँ जी बच्चे, क्या सभी लोग रेडी हैं क्विज के लिए? चलिए तो बच्चे पहला क्वेश्चन आ गया है क्विज का ये, that on what a discount is calculated. Discount किस पे कैलकुलेट किया जाता है? यस, जल्दी से आंसर कीजिए, डिस्काउंट किस पे कैलकुलेट किया जाता है? चार चीजें दी हुई हैं यहाँ पर, ठीक है, सॉरी दो चीजें दी हुई हैं। अभी हमने जस्ट पढ़ा है कि discount is based on, calculated on, बताइए किस पे किया जाता है? यस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है ये that on which of the following profit percent और profit loss is calculated. Basically profit और लॉस किस पे कैलकुलेट किया जाता है, किस कौन सी वैल्यू पे कैलकुलेट किया जाता है। आपके पास ऑप्शंस गिवन है, अभी जस्ट मैंने आपको बताया है, जल्दी से आंसर बताएँगे। और फर्स्ट क्वेश्चन के आंसर सभी बच्चों के सही हैं, वेरी गुड बच्चे, बहुत सही, बहुत सही से आंसर दिए हैं आपने। चलिए तो क्वेश्चंस आप लोगों ने कर लिए हैं, फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं कि डिस्काउंट जो है वो किस पे कैलकुलेट किया जाता है बच्चे। डिस्काउंट कैलकुलेट किया जाता है एमपी पर, तो ऑप्शन बी हो गया right answer. And the second one is कि प्रॉफिट लॉस या प्रॉफिट परसेंट किस पे कैलकुलेट किया जाता है, तो वो किया जाता है भाई सीपी पर कैलकुलेट। ठीक है, मतलब कि दो हमने अभी कॉन्सेप्ट पढ़े थे, उन्हीं पे बेस्ड आ गए क्वेश्चंस और आप सभी के ऑलमोस्ट सभी बच्चों के सारे आंसर्स ठीक है, बहुत ही अच्छी बात है बच्चे। तो चलिए आज के सेशन में बच्चे हम यहीं तक करेंगे, आगे हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी शाम को 6 बजे जो क्लास होगी उसमें तो हम सब मिलेंगे ही, तो सभी लोग आइएगा और बस फिर बढ़िया से पढ़ाई करेंगे। जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो टॉपिक आगे कंटिन्यू करेंगे, आगे डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं फिर 6 बजे एक बार दोबारा से। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, गुड बाय, टेक केयर।